मैं आपको एक चीज़ समझा रहा हूँ, अगर आपने इस चीज़ को समझ लिया आप लाइफ में बहुत आगे जाओगे और ये चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा, कोई वीडियो अवेलेबल नहीं है यूट्यूब पे, कहीं भी कहीं आपको नहीं मिलेगा। तो इस चीज़ को बहुत ध्यान समझना। ओके, हाय एवरीवन, कैसे हो सब लोग? एंड
जय हिंद दोस्तों।
तो आज का रिव्यू होगा हमारा IIT Hyderabad के बारे में। एंड मेरा नाम है आयुष, मैं पढ़ता हूँ IIT Dhanbad में। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं, देर किस चीज़ की। तो इंडेक्स आपके सामने है सर, ओवरव्यू से लेके हाईलाइट से लेके प्लेसमेंट, प्रोज एंड कॉन्स इस कॉलेज के बारे में एक एक चीज़ मैं डिटेल में बात करूंगा। और एक चीज़ और बता दूं, अगर कुछ रह जाता है, कोई पॉइंट्स रह जाते हैं, तो मैं जो स्टूडेंट्स इस कॉलेज में पढ़ रहे हैं मैं आपको कॉन्टैक्ट्स प्रोवाइड कराऊंगा फ्री में, ठीक है। यही नहीं, जितने भी कॉलेज को मैं रिव्यू करूंगा उस सारे colleges के जो कॉन्टैक्ट्स हैं, जो उस कॉलेज में स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। ओके, बस कंडीशन एक ही है, बस उन्हीं को प्रोवाइड कराऊंगा जो सब्सक्राइबर्स हैं। तो सब्सक्राइब करते हैं चैनल, ये उनके लिए है, बाकी सब के लिए
आत्मनिर्भर।
make sure you subscribe the channel. अब वो टाइम नहीं रह गया है कि हम गेस वर्क से कॉलेज जाएं, हमें पहले से पता होना चाहिए, हमारे पास कॉन्टैक्ट्स है, हम लोग से पूछ सकते हैं कि भाई कॉलेज कैसा है, क्या ये मेरे लिए सही है, क्या जो ब्रांच मिल रही है उसमें स्कोप है कि नहीं। तो आप डायरेक्टली लोगों से पूछो, इधर उधर टेक्स्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो पहला पॉइंट, कहाँ पे लोकेटेड है सर ये? ये लोकेटेड है हैदराबाद तेलंगाना स्टेट में, and it is not located in the main city but away from it. तो ये मेन सिटी में नहीं है, थोड़ा सा याद रखना है, मेन सिटी से थोड़ा सा दूर है। जब तक मैं बोलूँ तब तो थोड़ा इंट्रो देख लो यार। फिर नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, ये रेलवे स्टेशन से 50 किलोमीटर दूर है, एयरपोर्ट से 64 किलोमीटर दूर है, एंड बस स्टेशन से भी 54 किलोमीटर दूर है। तो ये स्टैब्लिश कब हुआ था? 2008 में सर ये स्टैब्लिश हुआ था, and it is in developing condition. तो इसका मतलब क्या है कि ये जो कॉलेज है 2008 में स्टैब्लिश हुआ था, इसका मतलब क्या है, चार फेजेस में ये कॉलेज डिवाइडेड है। इसका जो भी डेवलपमेंट है चार फेजेस में डिवाइडेड है। फर्स्ट फेज कंप्लीट हो चुका है, सेकेंड फेज कंप्लीट होने वाला है, एक दो साल में हो जाएगा। तो मतलब एक दो साल में ये ऑलमोस्ट 50% डेवलप हो चुका होगा, बाकी अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा डेवलप होने में। ओके, और हैदराबाद का वेदर कैसा रहता है? हैदराबाद का weather is warm, humid and unpredictable and not much winters. तो ज़्यादा ठंड नहीं पड़ती है, थोड़ा सा ह्यूमिड और गर्म मौसम है वहाँ पे।
फिर उसके आसपास की सराउंडिंग कैसी है? आसपास की सराउंडिंग में लेस पॉपुलेशन है, बहुत ज़्यादा लोग नहीं रहते हैं जो कॉलेज के बगल में है। That is residential areas near the campus are less. Greenery कैसी है? ग्रीनरी ज़्यादा अच्छी नहीं है, बट जो बिल्डिंग्स है काफ़ी मॉडर्न बिल्डिंग्स है। ऑब्वियसली जो नई बिल्डिंग्स बन रही हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी वेल फर्निश्ड बिल्डिंग्स हैं और कोई मोटराइज व्हीकल्स अलाउड नहीं है, तो बाइक्स वाइक्स नहीं, सिर्फ बाइसाइकिल्स अलाउड है। अगर फिर भी देखना चाहते हैं कि भाई कैसा दिखता है कॉलेज, आसपास कैसा दिखता है, तो मैं हूं ना, मैं दिखा रहा हूं भाई। तो हम देख सकते हैं कॉलेज आसपास कैसा दिखता है। तो ये मेन रोड है जो कॉलेज की तरफ आपको ले जाएगी। जो सामने दो बड़ी बिल्डिंग्स देख रहे हो वहां पे प्रोफेसर्स रहेंगे, आप नहीं रहोगे, आप हॉस्टल में रहोगे। हॉस्टल्स कहाँ पे, आगे चलिए हमको बता रहे हैं। तो तब तक आसपास का आप एरिया थोड़ा ध्यान से देखो तो आप समझ सकते हो कि जो मैं कह रहा था कि ज़्यादा लोग नहीं रहते हैं, रेसिडेंशियल एरियाज कम है। तो आप देख सकते हो रेसिडेंशियल एरिया कम है और ग्रीनरी भी आप रेट कर सकते हो, बहुत ज़्यादा अच्छी ग्रीनरी नहीं है, थोड़ा सा जो लैंड है वो लैंड है जो वो बैरन है। फिर लेफ्ट साइड जो बिल्डिंग्स है वो एकेडमिक कॉम्प्लेक्स हैं जहाँ पे आपकी क्लासेस होंगी, और जो राइट साइड आपकी बिल्डिंग है वो आपके हॉस्टल्स हैं जहाँ पे आप रहोगे, ठीक है ना। फिर अगर हम आगे चलें, नेक्स्ट पॉइंट में बात करते हैं हम लोग, वो है इसके हाईलाइट्स की। अच्छा, पहले एडमिशन प्रोसेस की बात कर लेते हैं जल्दी से कि कॉलेज IIT है तो जे एडवांस के थ्रू मिलेगा, हमें पता है। अगर हम थोड़ी रैंकिंग्स की बात करें, रैंकिंग तो सर आप लोग भी देख सकते हो, बट मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ। ओपनिंग क्लोजिंग रैंक हर कॉलेज आप हर ब्रांच की देख सकते हो, लेकिन एक ब्रांच ऐसी होगी जिसके बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं होगी आपको, वो है इंजीनियरिंग साइंस। ये शायद बहुत लोगों ने पहली बार भी सुना होगा, बहुत शायद इसी कॉलेज में और किसी कॉलेज में नहीं है इंजीनियरिंग साइंस, किसी IIT में नहीं है। क्या है इंजीनियरिंग साइंस? ये एक एक्सपेरिमेंटल ब्रांच थी जो iit Hyderabad के प्रोफेसर ने लॉन्च की थी। इसमें क्या होगा सर, इसमें दो साल आप कॉमन कोर्स पढ़ेंगे, कॉमन चीज़ें पढ़ेंगे, वो होगा कोर प्लस साइंस, मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स वाला भी और कोर कॉन्सेप्ट्स भी जैसे मैकेनिकल सिविल, इनके बारे में पढ़ेंगे दो साल तक। उसके बाद आप स्पेशलाइजेशन ले सकते हैं किसी भी एक चीज़ में जिसमें आप चाहें। एक चीज़ याद रखिएगा, अगर आप इस ब्रांच में हैं तो सीजीपी अच्छी रखिएगा, क्योंकि जो स्पेशलाइजेशन होगा वो आपके विल पे डिपेंड नहीं करेगा, सिर्फ आपके विल प्लस आपकी सीजीपीए पे डिपेंड करेगा। तो इंजीनियरिंग साइंस ले रहे हो, दो साल बाद आप स्पेशलाइजेशन ले सकते हो, बट अगर आपकी अच्छी सीजीपीए है तो आपको जो चाहो वो मिल भी जाएगा। ओके, फिर हम लोग नेक्स्ट पॉइंट में बात करते हैं उसका फीस स्ट्रक्चर। फीस स्ट्रक्चर आप नेट से भी देख सकते हो, इन शॉर्ट में बता देता हूँ, सारे IIT का सेम रहता है, अराउंड 2.5 लैक्स रहता है एक ईयर का, मतलब ढाई लाख के अराउंड रहता है जनरल कैटेगरी का। बाकी जिनकी फैमिली इनकम कम है, एस सी एस टी हैं, इनका ट्यूशन फीस कम हो जाती है, उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हो, साइट पे भी मिल जाएगा, बहुत ईजिली मिल जाता है।
फिर हाइलाइट्स की बात करें तो सबसे खतरनाक चीज़ कॉलेज की है वो है इनके हॉस्टल्स। तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर हॉस्टल्स हैं और इनके हॉस्टल में ऐसे विंडोज़ नहीं है, डिफरेंट वे से कॉरिडोर्स बने हुए हैं। तो आप फोटोज़ में देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिखते हैं, काफ़ी काफ़ी सुंदर हैं। फिर इनके पॉइंट्स की बात करें तो इनके इनके नाम क्या हैं, इनके नाम अभी तक कोई नाम दिए नहीं गए, नो स्पेसिफिक नेम्स, बट इनको जल्दी से नाम दे दिया जाएगा। एक्चुअली दे चुके हैं बट किसी को भी याद नहीं है इतना। और क्या फैसिलिटी है, वन रूम पर पर्सन स्टार्टिंग से ही, स्टार्टिंग से ही आप एक रूम, एक पर्सन रहेगा एक रूम में, और वॉशिंग मशीन्स अवेलेबल है इस कॉलेज में। फिर हॉस्टल्स, और hostels are together, new hostels are bit far, new batch will reside in the new hostel. मतलब जो नए लोग आएंगे वो नए हॉस्टल में रहेंगे, वो जो थोड़ा सा दूर है इन हॉस्टल से, जो आप फोटो देख रहे हैं। फिर hostels have a radiant cooling system, no windows as such. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब मैं थोड़ा समझाता हूँ। क्या है, ये जो colleges हैं ये पाइप से घिरे हुए हैं, उन पाइप्स में ट्वेंटी फोर सेवन ठंडा पानी बहता रहता है, फ्लो करता रहता है, जिसकी वजह से जो हीट होती है वो एस्केप आउट हो जाती है। तो हॉस्टल्स में फिर एसी की ज़रूरत नहीं पड़ती और काफ़ी ठंडा रहता है। तो काफ़ी मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, काफ़ी बढ़िया लगा मेरे को। फिर अगर मैं हॉस्टल के अंदर की बात करें तो कैसा दिखता है, बाहर से रेड एंड वाइट कलर था, अंदर से भी रेड एंड वाइट कलर का ही है। जैसे मैं बताया था विंडोज नहीं है, ऐसे आपके कॉरिडोर्स बने हुए हैं। बाकी की आप फोटोज देख सकते हैं कैसा है, काफ़ी अच्छा बना हुआ है। फिर कॉमन फैसिलिटी भी आपको अवेलेबल है, जैसे वॉशिंग मशीन मैंने बताया था, तो ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी वहाँ पे। ओके, फिर हम आगे चलते हैं। एक फ्लोर में थर्टी टू स्टूडेंट्स रहते हैं। और एक चीज़ और मैंने इन टाइम का मेंशन नहीं किया, आपको बता देता हूँ, इन टाइम और आउट टाइम एज सच नहीं है कॉलेज में। और एक और चीज़, हॉस्टल्स में गर्ल्स और बॉयज़ एक दूसरे के हॉस्टल्स आ जा सकते हैं,
जिंदगी हो तो ऐसी हो।
तो ये एक चीज़ है कॉलेज की। उसके बाद हम बात करते हैं एकेडमिक ब्लॉक्स की। तो तीन एकेडमिक ब्लॉक्स है, academic block A, academic block B and C. AC आपको सारी क्लासरूम में मिलने वाला है सर। पहला है एकेडमिक ब्लॉक एक, आप देख सकते हो काफी ज्यादा सुंदर है, लेकिन आप थोड़ा सा लेफ्ट साइड देखोगे इसके तो आप देख सकते हो क्रेन्स है, तो कंस्ट्रक्शन वाला काम बहुत ज्यादा चल रहा है, बहुत तेजी से चल रहा है। तो कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा, क्रेन्स हैं, सीमेंट हैं, ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। फिर academic block B then C, ये सब एक ही साथ हैं, एक आगे है, एक लेफ्ट में है, एक राइट में, पर जो बिल्डिंग्स है काफ़ी ज़्यादा सुंदर, काफ़ी नई बिल्डिंग्स हैं यार। फिर हम सीधा चलते हैं मेस पे। मेस कैसा है इसका, तो मेस पहले थोड़ा सा देख लें मेस कैसा है इसका, अभी देखते हैं सर।
मेस ये है, एक सेंट्रलाइज्ड मेस है, आपको प्रॉपर हाइजीनिक फूड मिलता है। टेस्ट की बात करें, टेस्ट तो सब्जेक्टिव चीज़ है, हो सकता है स्टार्टिंग में उतना अच्छा ना लगे। दिखने अंदर में दिखने में कैसा है तो आप देख सकते हो, अंदर ऐसा है दिखने में ये। और एक दो पॉइंट अगर उसकी और मैं बात करूँ तो बाकी तो कॉमन मेस रहेगी। कॉमन मेस मतलब फर्स्ट ईयर वाले भी साथ में खाएंगे, सेकेंड ईयर वाले भी साथ में खाएंगे। और खाना आप देख सकते हो कैसा है मिलता है। खाना ऐसे ही मिलता है हर कॉलेज में, और थोड़े टाइम बाद आप यूज टू हो ही जाते हो। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पर अगर हम बात करें वो है इसकी लाइब्रेरी। तो लाइब्रेरी अभी प्रॉपर तरीके से नहीं बनी है, अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो फिर सवाल उठता है बुक्स कहाँ से मिलेंगी। तो एक डेडिकेटेड बिल्डिंग है, एक बिल्डिंग बना दी है जिसमें सारी बुक्स रखी हैं, आप वहाँ से इशू कर सकते हो। बट वो फैसिलिटी के आराम से बैठ के पढ़ रहे हैं वो अभी नहीं है, लेकिन आप समझ सकते हो library it will be inaugurated soon, एक से दो साल में बन जाएगा। सेम चीज़ स्टूडेंट एक्टिविटी सेंटर के साथ भी है सर, वो भी इसका यही है कि कुछ सालों में वो भी तैयार हो जाएगा, अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। फिर one building is dedicated to it, no place to sit, just the books, वो हम बता चुका हूँ आपको। फिर कैफेटेरिया की बात करें, कैफेटेरिया में एक स्पेशल पॉइंट है, सीसीडी कैफे कॉफी डे है, अमूल नेस कैफे, ये सब अवेलेबल है। फिर एक स्पेशल कैफे है Shiru cafe, where you will get three drinks for a day free. तो ये शीरू कैफे जापानीज इंटर्न्स का उनने बनाया है। थोड़ा सा अगर मैं देखें, हम लोग देखें शीरू कैफे कैसा है दिखने में, तो यही है, आपको तीन ड्रिंक्स फ्री मिलेंगी। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है ये सब, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाई जाती हैं। फिर हम सीनियर जूनियर रिलेशनशिप की बात करें कैसा है, तो काफ़ी अच्छा, वेरी इंटरेक्टिव है, सीनियर्स आर वेरी हेल्पफुल। फिर seniors can be called by their name, sir भैया, जनरली ये ऐसा मिलेगा नहीं आपको। जो जो न्यू इंस्टीट्यूट्स होते हैं उसमें ऐसा हो जाता है कि आप सीनियर्स को सर भी बोल सकते हो, नाम से बुला सकते हो, बट पुराने इंस्टीट्यूट्स में ऐसा नहीं होता, पुराने आईआईटीज़ में ऐसा नहीं होता, वहाँ सर बोलना पड़ता है, यहाँ पे ज़रूरत नहीं। फेस्ट की बात करें तो फेस्ट इस कॉलेज के कैसे हैं, तो याद रखना जो आईआईटीज़ के फेस्ट होते हैं, मोस्ट ऑफ द आईआईटीज़ के फेस्ट में ऐसा एटीट्यूड रहता है,
पैसा नहीं देखते सर हम लोग। हम लोग ना आगे बढ़ो बोलते, पैसे का टेंशन नहीं, पैसा बहुत।
तो फेस्ट इसके बहुत ज़्यादा अच्छे रहते हैं, ग्रैंड लेवल फेस्ट रहेंगे। और फेस्ट का नाम है Elan and Envision, that is tech plus culture fest. मतलब इनका टेक और कल्चर फेस्ट एक साथ होता है, अलग अलग नहीं होता, तो एक ही साथ रहता है, काफ़ी ग्रैंड लेवल पे है, हर एक चीज़, काफ़ी नए नए लोग आते हैं, काफ़ी सेलिब्रिटीज आती हैं, तो इन चीज़ों में ज़रूर पार्टिसिपेट करें। अपनी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में ज़रूर ध्यान देना है, वरना होगा क्या, सारे स्किल्स सीख लोगे, कंपनी में बैठोगे, जब भी प्लेसमेंट की बात आ रही है तो मैंने बता दिया, आप कंपनी में बैठोगे तो कंपनी वाले बोलेंगे
एक ही चीज चाहिए मुझे, तुम्हारी पर्सनैलिटी में दम दम दम।
ठीक है, प्लेसमेंट स्टैट्स की बात करते हैं। प्लेसमेंट स्टैट्स बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ समझा रहा हूँ। अगर आपने इस चीज़ को समझ लिया आप लाइफ में बहुत आगे जाओगे, और ये चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा, कोई वीडियो अवेलेबल नहीं है यूट्यूब पे, कहीं भी कहीं आपको नहीं मिलेगा। तो इस चीज़ को बहुत ध्यान समझना, ओके। तो पहला जो प्लेसमेंट स्टैट्स है, पहला पॉइंट तो मैं ये बता दूं, जब भी कोई आप पैकेज देखोगे, तीन टाइप के पैकेज मिलेंगे आपको। वो होता है average package, maximum package, median package. कौन सा पैकेज देखना होता है? Answer is median package always. Median package he real picture देगा, और मैं हमेशा मीडियन पैकेज की बात करता हूं, उस पर एम्फेसिस देता हूं, लेकिन मेंशन सारे करेंगे हम लोग। तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बता रहा था आपको बताता हूं अभी। देखो सारी ब्रांचेस हैं, आप एवरेज पैकेज देख सकते हो 13, 15, 26, मैक्सिमम पैकेज भी देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैं थोड़ा सा रोक दिया है। मेन जो मैं बताना चाहता हूँ वो है प्लेसमेंट, परसेंटेज प्लेसमेंट। अभी इसमें थोड़ा सा कम दिख रहा होगा परसेंटेज प्लेसमेंट। तो पहला आईआईटीज का परसेंटेज प्लेसमेंट कम क्यों रहता है? एक रीजन ये होता है कि स्टूडेंट्स सब लोग प्लेसमेंट के पीछे नहीं भागते हैं, लोग हायर डिग्री से बाकी जगहों पे चले जाते हैं, तो इसलिए उनका प्लेसमेंट थोड़ा परसेंटेज कम रह जाता है। बट स्टिल अगर मैं कहूँ, अगर आप 100% प्लेसमेंट देखते हैं, आप 90% प्लेसमेंट देखते हैं, तो हम बहुत खुश हो जाते हैं। मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं, मेरे भैया भी आईआईटीएन हैं, अभी उनका प्लेसमेंट सीजन खत्म हुआ था, तभी तो पास आउट हो गए हैं वो। तो दिखने में लगता है कि 100% है, बहुत अच्छा है, लेकिन एक्चुअल में जो खुश होते हैं अपने प्लेसमेंट से वो बहुत कम होता है। तो ये जब हम सुनते हैं ना 100% प्लेसमेंट, 80% प्लेसमेंट, तो ऐसा लगता है कि हाँ ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, सबका प्लेसमेंट लग जाएगा। सबका प्लेसमेंट लग जाएगा इस, इस इक्विवेलेंट टू सेइंग कि सबका इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेना इंपॉर्टेंट नहीं है यार, अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेना इंपॉर्टेंट है। Same thing goes for the jobs as well. सिर्फ प्लेसमेंट लेना इंपॉर्टेंट नहीं है, अच्छे प्लेसमेंट्स, अच्छे प्लेसमेंट्स कम होते हैं आईआईटीज में भी, ओके। तो इस चीज से आप मिसगाइड नहीं होंगे, ठीक है। इस चीज को माइंड में जरूर रखना कि 100% प्लेसमेंट है, कोई मतलब नहीं मुझे उससे, मुझे अच्छा प्लेसमेंट चाहिए। अच्छा प्लेसमेंट बहुत कम लोग को मिलता है और मैं उसके लिए मेहनत करूंगा, क्योंकि जब तक ये चीज़ पता चलती है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और फिर हम कवर अप नहीं कर पाते, ठीक है। फिर प्लेसमेंट तो आपने देख लिया होगा। मीडियन पैकेज में बता देता हूँ, इंडियन डेटा है 2018-19, देख सकते हैं 12 लाख मीडियन पैकेज गया। मीडियन पैकेज मतलब 50% लोगों के इतना या इससे ज़्यादा मिला है और बाकी 50% को इतना या इससे कम मिला है। तो 12 लाख से ज़्यादा लाने वाले आधे से ज़्यादा लोग हैं।
दूसरी चीज इंपॉर्टेंट हमें समझने वाली है वो है इसकी ग्रोथ। ग्रोथ जरूर देखा करो। तीन साल में आप देखो पैकेज, मीडियम पैकेज कहाँ से कहाँ पहुँच गया है, नौ लाख से बारह लाख पहुँच गया है, तीन लाख का जंप। ये चीजें छोटी छोटी चीजें होती हैं जो हम इग्नोर करते हैं, मिस करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आपका प्लेसमेंट अभी नहीं लगने वाला, आपका प्लेसमेंट लगेगा चार साल बाद। तो कैसे पता चलेगा चार साल बाद प्लेसमेंट इंप्रूव होगा, किस रेट से इंप्रूव होगा? आप देख सकते हो सर, काफी अच्छे रेट से इंप्रूव हो रहा है। और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ग्रेजुएटिंग और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स प्लेस में डिफरेंस क्यों है इतना ज्यादा, मैं बता चुका हूं। सब लोग प्लेसमेंट के पीछे नहीं भागते हैं। फिर हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, वो है pros and cons of IIT Hyderabad. तो प्रोज क्या है, around 300 students each year, relatively less crowd, so community is tightly knitted. मैं एक रूल और बता देता हूं, जिस भी कॉलेज में आपको स्ट्रेंथ कम मिलेगी उसका प्लेसमेंट बेटर होता है, उसका पैकेज ज्यादा होता है in terms of median package and average package. जिन भी कॉलेज की स्टूडेंट स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा होती है, 800-900, तो उनका पैकेज थोड़ा सा कम होता है। ओके, तो जैसे एक एडवांटेज ने दे दिया कि 300 स्टूडेंट्स अभी एट प्रेजेंट आ रहे हैं, तो कम लोग हैं, ज्यादा इंटरेक्शन हो पाता है। फिर students are very active, provides great environment for studies and research. इसका क्या मतलब है? तो नॉर्मल सी चीज है। नो सर, नॉर्मल नहीं है, स्टूडेंट्स आर वेरी एक्टिव। ये चीज एक्चुअली मैं बता रहा हूँ, बहुत कम colleges में मिलेंगी, बहुत कम आई आई टीज में मिलेंगी आपको, क्योंकि जनरली लोग मूवीज में इन समय टाइम वेस्ट कर देते हैं। तो ऐसा इन्वायरमेंट ढूंढना या ऐसा इन्वायरमेंट मिलना इज़ नॉट ईजी कि स्टूडेंट्स बहुत एक्टिव मिले, और एक्टिव स्टूडेंट अगर इन्वायरमेंट मिल रहा है तो आप ज़रूर प्रोडक्टिव रहेंगे। ओके, फिर अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें वो है all top MNCs visit the campus. जितनी भी अच्छी अच्छी कंपनीज हैं सारी की सारी कंपनीज आती हैं, और IIT है तो आती रहेंगी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इस एक साल आ रही है अगले साल नहीं आएँगे, ऐसा नहीं है, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज हैं। फिर Hyderabad as a city is great. Hyderabad की एक चीज़ तो पता ही बहुत फेमस है, वो क्या है?
जो हाफ बिरयानी है उसके बारे में क्या बोलने का?
बिल्कुल सही, so many things to enjoy, food, malls, monuments, हर एक चीज़ बहुत अच्छी है हैदराबाद की। ओके, फिर हम लोग बात करें कौन सा IIT Hyderabad. कौन में पहले मैं बता चुका हूँ, whole campus is under construction. तो ये एक ड्रॉबैक है यार, जो कैंपस है पूरा अंडर कंस्ट्रक्शन है। 573 एकड़ का कैंपस है, ठीक है, 573 एकड़ का कैंपस है, but only some part is actually complete. तो पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है और अभी इतनी जल्दी होगा भी नहीं, थोड़ा टाइम लगेगा कंप्लीट होने में। ओके, तो ये एक इसका ड्रॉबैक था कि आपको तब वेल डेवलप्ड चीज़ है, और अगर आप उनमें से जिन्हें कंस्ट्रक्शन वाली चीज़ें अच्छी नहीं लगती तो थोड़ा सा ख़राब हो सकता है। फिर located away from main city, however buses run from campus to city centre. Almost 50 kilometre की दूरी है और 50 रुपये कराया है। मतलब क्या हुआ? मतलब सिर्फ ये हुआ सर कि जो आपका हॉस्टल्स हैं, जो आपका कॉलेज है वो मेन सिटी से दूर, अगर आपको लाइफ इंजॉय करनी, सिटी लाइफ इंजॉय करनी है तो आपको 50 किलोमीटर आना, 50 किलोमीटर जाना, दैट इज 100 किलोमीटर्स का ट्रैवल करना है। पैसे तो खर्च नहीं होंगे, सिर्फ पचास रुपये लगेगा एक साइड का, वो तो क्या ही है, बट टाइम काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग काफ़ी ज़्यादा है। तो मतलब you can not enjoy city life daily. ये चीज़ है कि 50 किलोमीटर्स अप डाउन करना is not something very easy, आप थक जाओगे। तो इसी के साथ हम ख़त्म करते हैं and that's it, mission complete, respect plus.